Hello dear student, how are you? I hope all of you are good and all of you are doing great. मैं VICKY KUMAR BAHADUR आप सबका फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Rahul commerce academy में। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 12th economics का, यानी बेसिकली micro economics का जो सेकंड चैप्टर है कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम, यानी उपभोक्ता का संतुलन। इसके बुक्स के सारे के सारे इंपॉर्टेंट हम लोग जो है इसके mcqs को करेंगे हिंदी और ENGLISH में डिटेल्ड में अच्छे तरीके से जो है इस चैप्टर का एक एक एमसीक्यू को आप लोग को एक्सप्लेन कर दूंगा। और नॉट ओनली एमसीक्यू, मैं कई सारे इस चैप्टर से रिलेटेड इंपॉर्टेंट नोट्स लिखवाऊंगा, कई सारे इंपॉर्टेंट ग्राफ्स बनवाऊंगा। तो आप लोग मेरे साथ साथ जो है वो कॉपी और पेन निकाल लो। जो जो हम आपको ग्राफ बना के दिखाएंगे, जो जो नोट्स बना के दिखाएंगे, वो मेरे साथ जो है आप पढ़ते हुए चलोगे, ताकि एग्जाम का अच्छा से तैयारी हो सके। आर्ट्स, कॉमर्स, साइंस तीनों ही स्ट्रीम के स्टूडेंट के लिए ENGLISH और economics का सेम सिलेबस होता है, तीनों को वही चीज पढ़ना होता है। तो इसको सिर्फ कॉमर्स के स्टूडेंट नहीं, आर्ट्स और साइंस के स्टूडेंट भी देख सकते हैं। तो आप लोग अपने जितने भी आर्ट्स और साइंस के स्टूडेंट हैं, आप लोगों के फ्रेंड्स हैं, उन सबके बीच जो है वो इस वीडियो को शेयर कर देना, ताकि वो लोग जो है वो अच्छे तरीके से पढ़ाई कर सके। ठीक है, चलो तो बेसिकली ये जो है कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम यानी उपभोक्ता का संतुलन, इससे पहले की वीडियो में इस चैप्टर का कंप्लीट थ्योरी हम आप लोगों को अपलोड कर दिए थे। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो आई बटन में लिंक दे देंगे, वहां से जाकर के इस चैप्टर का अगर आपको पूरा थ्योरी जानना है तो देख सकते हैं। अदरवाइज ये जितने भी mcqs होंगे, हम इन mcqs में सारे Theories को रिपीट करेंगे, जिससे अगर कोई स्टूडेंट उन वीडियोस को नहीं देखें तो उनका ये रिपीट हो जाएगा, और जो उन वीडियोस को देखें उनको ये देखने के बाद डबल बेनिफिट जो है वो मिलेगा। ठीक है, एमसीक्यू होगा हिंदी ENGLISH दोनों में डिटेल्ड में समझाएंगे, अच्छे से देखना। चलो तो सबसे पहले हम लोग इसका जो है वो पहला क्वेश्चन में आते हैं, समय नहीं गवाते, एमसीक्यू है तो क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। देखो सबसे पहला क्वेश्चन बोला, निम्न में से कौन सा कथन सही है? Which of the following statement is true. सबसे पहला कथन बोल रहा है ए नंबर पे, उपयोगिता का अर्थ आवश्यकताओं की संतुष्टि शक्ति से है। Utility means want satisfying power, यानी किसी भी गुड्स का यूटिलिटी का मतलब होता है, उसका उपयोगिता का मतलब होता है अगर वस्तु का वह गुण जो किसी व्यक्ति को संतुष्ट कर दे, किसी पर्सन को सेटिस्फाई कर दे, तो क्या सेटिस्फाइंग पावर को ही यूटिलिटी बोला जाता है? हाँ सही है। किसी भी गुड्स का जो पावर ऑफ सेटिस्फाइंग होता है, यानी कि संतुष्ट करने का जो क्षमता होता है, वही उसका उपयोगिता होता है। इसीलिए ही तो हम लोग किसी ना किसी वस्तु का उपभोग करते हैं। सही बात है। उपयोगिता इच्छा की तीव्रता का फलन है। Utility is a function of intensity of desire, बिल्कुल सही है। हम लोगों का जो डिजायर होता है वही डिजायर से गुड्स को हम लोग परचेज करते हैं, जिससे यूटिलिटी मिलता है, उपयोगिता मिलता है। सही बात है। वस्तु के उपभोग की इच्छा उपयोगिता को जन्म देती है। Desire of consumption gives birth to utility, यानी कि वस्तु को खरीदने का जो इच्छा होता है, हमारा जो डिजायर होता है, क्या वही डिजायर यूटिलिटी को बनाता है? बिल्कुल सही बात है। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। देखो आपके हाथ में अभी साइनोसॉफ्टेक का पेन होगा, साइनोसॉफ्टेक का पेन नहीं भी होगा तो कोई ना कोई पेन आपके पास जरूर होगा।
आपके पास ये जो पेन है, यही पेन आप क्यों खरीदे? इसलिए ये पेन को खरीदे हैं क्योंकि ये पेन जो है वो दूसरा के मुकाबले आपको ज़्यादा ही सेटिस्फाई देता है। इस पेन का जो है वो दम काम होगा, इसका इंक बहुत अच्छा होगा, आपको इसको लिखने में बहुत अच्छा लगता होगा, इसलिए जो है आप इस पेन का यूज कर रहे हो। यही यूज करने का कैपेसिटी ही जो है उसका यूटिलिटी यानी उपयोगिता कहलाता है। आया समझ में? तो डी इसका राइट आंसर। टू नंबर पे बोल रहा है उपयोगिता की निम्न में से कौन सी विशेषता है, which of the following is a characteristic of utility. ठीक है, तो इसका राइट आंसर होगा option number D, all of this, इनमें से सभी यूटिलिटी में ये सब क्वालिटी जो है वो पाया जाता है। ठीक, एक और सीक्रेट बता दे रहे, सपोज कर लो आप इकोनॉमिक सोल्व कर रहे हैं और आपको अगर आंसर पता नहीं चल रहा है कि आंसर क्या है, और अगर ऑप्शन डी पे लिखा है ऑल ऑफ दिस या ऑप्शन सी पे लिखा है ए एन सी बोथ, तो आप बोथ वाले को क्लिक कर देना। अगर कुछ भी आंसर समझ में ना आए और नीचे डी नंबर पे अगर ऑल ऑफ दिस लगा है और आपको आंसर बिल्कुल नहीं समझ में आ रहा है तो ऑल ऑफ दिस पे टिक मार देना। ठीक, समझ में आ रहा है? मैक्सिमम चांस सही होने के वो चांसेस बढ़ जाते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन पे बोल रहा है उपयोगिता का गणनवाचक सिद्धांत निम्न में से किसने प्रस्तुत किया, who gave the cardinal concept of utility. अब ध्यान से समझना, ये जो कॉन्सेप्ट ऑफ यूटिलिटी है वो दो तरीके का होता है, यानी कि उप, ये जो उपयोगिता का सिद्धांत होता है वो दो तरीके का होता है। रुको नोट डाउन करके आप लोग को बताते हैं। ये जो उपयोगिता का जो सिद्धांत होता है, लिखना आप लोग भी मेरे साथ साथ लिखना, ठीक है। उपयोगिता का सिद्धांत जो होता है यानी कि ये यूटिलिटी का जो हम लोगों का प्रिंसिपल्स होता है ये दो तरीके का होता है। अच्छा से समझना इस चीज को, कितने तरीके का होता है भाई साहब? दो तरीके का होता है। कौन कौन? सबसे पहला हम लोगों का होता है एक गणनवाचक सिद्धांत, गणनवाचक सिद्धांत। ये जो गणनवाचक सिद्धांत है इसको हम लोग बोलते हैं cardinal, cardinal concept, cardinal concept. और दूसरा होता है क्रमवाचक। दूसरा क्या होता है भाई? क्रमवाचक सिद्धांत। ये जो हम लोगों का क्रमवाचक सिद्धांत होता है इसको बोला जाता है ऑर्डिनल, ऑर्डिनल कॉन्सेप्ट। अब ये दोनों ही चीज अलग-अलग है, किस अर्थशास्त्री ने, किस इकोनॉमिस्ट ने इसका परिभाषा दिया, तो वो भी देख लो। देखो नीचे लिख के समझा रहे हैं। ये जो हम लोगों का गणनवाचक है इसके बारे में किसने बताया था? इनके बारे में बताया था मार्शल ने। हिंदी में लिख रहे हैं, मैनेज कर लेना। मार्शल यानी M, M A R S H E double L, Marshall. और ये जो क्रमवाचक है इसके बारे में किन्हें, किस, किसने बताया था? तो दो लोगों ने, एक है हिक्स, हिक्स एंड एलेन, यानी हिक्स एवं एलेन ने इसके बारे में बताया था। क्वेश्चन याद रखना, पूछता है कार्डिनल, कार्डिनल कॉन्सेप्ट मार्शल ने दिया था और ऑर्डिनल कॉन्सेप्ट हिक्स और एलेन ने। अब आप तो भूल जाओगे इसको, जाहिर सी बात है हम भी भूलेंगे, तो याद कैसे रहेगा। देखो कार्डिनल कॉन्सेप्ट मतलब सीओ याद रखना, सीओ मतलब कार्डिनल। अब कार्डिनल कॉन्सेप्ट को किसने दिया था? तो मार्शल ने दिया था। तो देखो एम ए कार्डिनल मतलब सी ओ और एम ए मतलब हो गया आपका मार्शल। तो याद रखना कमोन, क्या याद रखना? कम, सी ओ एम ई कम होता है ना, तो सी ओ एम ई कम याद रखना आप, कम। तो सी ओ कम यानी सी से बस सी ओ से बनेगा कार्डिनल और एम ई से बनेगा मार्शल, एम ए से बनेगा मार्शल। तो आपको ये चीज याद रखना है, कम, कम मतलब आना, सी से कार्डिनल, एम से मार्शल, कभी नहीं भूलोगे, ठीक। और दूसरा ऑर्डिनल, ऑर्डिनल, ऑर्डिनल कॉन्सेप्ट को बताया था हिक्स एंड एलन ने। तो ऑर्डिनल का मतलब होता है, कैसे याद रहेगा, तो ऑर्डिनल का मतलब होता है ओ, ओ से ऑर्डिनल, ओहो नहीं बोलते किसी को, ओहो बाप रे बाप ये तो गलत हुआ, ओहो, तो ओ से ऑर्डिनल और एच से हिक्स, कभी नहीं भूलोगे ला, ला, लाइफ में। क्या बोले भाई? कोमा, क्या बोले हम? कोमा, क्या बोले? कोमा, को से कार्डिनल, एम ए से मार्शल, ठीक है। वैसे ही ऑर्डिनल का हिक्स, ओहो बाप रे बाप, ओहो, तो ओ से ऑर्डिनल और एच से हिक्स, कभी नहीं भूलोगे। देखो ना अभी आपको पूछेंगे हम, ये क्वेश्चन आगे जो है हम लोगों को मिलेगा, ठीक है। चलो इसको टिक मार लो, इसको नोट डाउन करके लिख करके रख लो, ठीक। अब आते हैं क्वेश्चन पे। तो बोल रहा है कि ये जो है हम लोगों का क्या बोला था भाई, ये जो उपयोगिता का गणवाचक सिद्धांत यानी कि कार्डिनल, तो कार्डिनल के बारे में किसने बताया था भाई? मार्शल ने बताया, तो, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। बोल रहा है उपभोक्ता व्यवहार का अध्ययन किया जाता है, कंज्यूमर्स बिहेवियर्स स्टडीज इन। तो भाई कंज्यूमर्स बिहेवियर मतलब एक पर्सन है और एक पर्सन के बारे में micro economics में पढ़ते हैं, इंडिविजुअल चीजों के बारे में micro economics में, एक व्यक्ति, एक फार्म, एक कंपनी के बारे में सूक्ष्म अर्थव्यवस्था में पढ़ते हैं। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। पांच नंबर में बोल रहा है गोसेन के प्रथम नियम निम्नलिखित में से कौन है, which is the first law of Gossen. अब आपको गोसेन के बारे में कुछ कुछ चीज हम नोट्स लिखवा रहे हैं, अच्छा से उन नोट्स को जो है वो नोट डाउन करके रखिएगा, ठीक है। गोसेन क्या थे, या सबसे पहले ये सब इनके बारे में नोट्स लिखवा रहे हैं, अच्छा से नोट डाउन करना। सबसे पहले गोसेन कहाँ कौन थे, तो गोसेन जो है वो एक ऑस्ट्रेलियन अर्थशास्त्री थे, याद रखना। गोसेन क्या थे, एक ऑस्ट्रेलियन अर्थशास्त्री थे। उनका पूरा पूरा नाम था एच एच गोसेन। क्या नाम था पूरा उनका? एच एच गोसेन। उनका जन्म कब हुआ था? जन्म हुआ था उनका सात सितंबर अठारह सौ दस को और उनकी मृत्यु हुई थी आपका तेरह फरवरी अठारह सौ पचासी को। क्लियर है? अब क्या थे ये जो गोसेन थे, उन्होंने जो है वो दो, दो नियमों को उन्होंने बताया था। सबसे पहला नियम है सीमांत उपयोगिता का नियम, जिसको law of diminishing marginal utility कहा जाता है, और उनका दूसरा नियम था समसीमांत उपयोगिता नियम यानी law of equi marginal utility. तो यहां पहला नियम बोला तो पहला नियम होगा ये ऑप्शन नंबर ए, सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम, लॉ ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी, ये उनका पहला नियम है। और ऑप्शन सी पे जो नियम दिया है समसीमांत उपयोगिता नियम, law of semi law of equi marginal utility, ये जो है उसका ये दूसरा नियम है, ठीक है, याद रखना उन्होंने दो नियमों के बारे में बताया था। एक नियम है सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम यानी law of diminishing marginal utility, और दूसरा उन्होंने बताया था सम सीमांत उपयोगिता नियम यानी law of equi marginal utility. अब बात कर लेते थोड़ा सा कि law of diminishing marginal utility क्या है। उनका यह मानना है और यह नियम लागू भी होता है कि जब कोई व्यक्ति किसी वस्तु के उपभोग को करता है तो उससे उसको उपयोगिता की प्राप्ति होती है। एक स्थिति में आने के बाद वो पूर्ण संतुलन के बिंदु पे आ जाता है, फुल सेटिस्फाई हो जाता है। लेकिन सेटिस्फाई होने के बाद भी अगर उस गुड्स का उपयोग को, उसके कंजम्पशन को वो बढ़ाते जाता है तो उससे मिलने वाला उपयोगिता यानी उससे मिलने वाला यूटिलिटी पॉजिटिव से है नेगेटिव की ओर चला जाता है। इसी को हम लोग law of diminishing marginal utility कहते हैं। इसके बारे में उस वीडियो में हम आप लोगों को डिटेल में थ्योरी जो है वो बताए थे, नोट्स भी आप लोगों को हम टेलीग्राम पे दे चुके थे, ठीक है। अगर आपने अभी तक टेलीग्राम को नहीं ज्वाइन किया है तो नीचे लिंक है, जा करके आप ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। चलो तो एक और दो दोनों नियम को आप याद रखोगे उनका। चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्या बोल रहा है भाई नेक्स्ट क्वेश्चन बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है, which of the following statement is true, ठीक है। अब इस कौन सा स्टेटमेंट ट्रू है, नीचे में ऑप्शन डी पे लिखा है ऑल ऑफ दिस, लेकिन रुको इसको प्रूव करने के लिए हम अभी आप लोगों को एक डायग्राम बना, बना के दिखा रहे हैं। आप भी इस क्वेश्चन के लिए डायग्राम बनाओगे जिसको हम लोग बोलते हैं डिमिनिशिंग मार्जिनल यूटिलिटी है ना, रिलेशनशिप। टीयू मतलब होता है टोटल यूटिलिटी, एमयू मतलब होता है मार्जिनल यूटिलिटी। इन दोनों के बीच क्या संबंध होता है, संबंध को बता रहे हैं, ध्यान से समझना, हाँ संबंध बता रहे हैं, रिलेशन, संबंध किसके किसके बीच भाई संबंध, तो संबंध बता रहे हैं हम लोग कुल उपयोगिता, कुल उपयोगिता, कुल उपयोगिता का मतलब होता है टोटल यूटिलिटी, और सीमांत उपयोगिता, सीमांत उपयोगिता यानी कि मार्जिनल यूटिलिटी यानी कि ओहो मार्जिनल यूटिलिटी यानी कि एमयू। इन लोगों के बीच क्या रिलेशन है, रिलेशन को हम नीचे एक डायग्राम के थ्रू दिखा रहे हैं, आप भी सेम इस चीज को नोट डाउन करके रखोगे। एक डायग्राम आप लोगों को नीचे हम अभी बना दे रहे हैं, थोड़ा इधर उधर ग्राफ बनेगा, मैनेज कर लेना। ये जीरो है, एक्स है और ये हमारा हो गया वाई, ठीक है। इस तरीके से एक डायग्राम बनेगा। थोड़ा सा अगर डायग्राम मान लो हम गलत बनाएंगे तो आप जो हो मैनेज कर लोगे इसको, ठीक है। थोड़ा सा गलत बनेगा, मैनेज कर लेना। एक डायग्राम बनाने दो पहले, ठीक है। ये सीधा सीधा आएगा, थोड़ा इधर उधर हो जा रहा है, नहीं ना होता है। ये है हम लोगों का टी यू टोटल यूटिलिटी, और ये जो नीचे लकीर आया है ये है एम यू। इस चीज को अच्छा से समझना। मेन बात है कि जहां से टॉप में जाकर के वो टर्न हुआ उसी के सीधा में जीरो पे टच होगा। अब इस चीज को अच्छा से समझना, हम अभी डायग्राम पढ़ लिए, अब हम लोग जो है उसको नीचे मैच करेंगे और ऑप्शन पढ़ रहे हैं। ऑप्शन देखो क्या सही बोल रहा है ये।
जब तक सीमांत उपयोगिता धनात्मक है तब तक कुल उपयोगिता बढ़ती है। चेक करते हैं, total utility increases till MU is positive. जब तक एमयू पॉजिटिव है तब तक टोटल यूटिलिटी जो है वो आपका बढ़ता है। देखो इसको वेरीफाई कर रहे हैं, यहाँ देखो, यहाँ देखना, ये यहाँ देखो मेरा ये टीयू है, तो बोल रहा है जब तक क्या होता है टीयू इंक्रीज हो रहा है। देखो जब तक टीयू, जब तक ये एमयू, ये जीरो, ये इस पॉइंट के बाद इधर नेगेटिव है ये, ठीक है, ये इधर नेगेटिव में चला जाता है, तो जब तक एमयू क्या हो रहा है यहाँ पे देखो इस ग्राफ को देखो जहां मेरा सर्कल ब्लिंक हो रहा है, जब तक एमयू क्या है ये इधर पॉजिटिव है, ये इधर जो है ये पॉजिटिव है, इधर जो है ये पॉजिटिव है, और ये जीरो के बाद जब नीचे आ जाएगा तो ये नेगेटिव में चला जाएगा, हम सबको इस बारे में तो पता है पहले से। तो बोल रहा है जब तक एमयू पॉजिटिव रहता है तब तक जो है वो टीयू देखो बढ़ता है, टीयू क्या हो रहा है बढ़ रहा है, जब तक एमयू क्या है पॉजिटिव है। बिल्कुल पहला ऑप्शन सही बोल रहा है। दूसरा ऑप्शन, जब सीमांत उपयोगिता शून्य हो जाता है तब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है। TU is maximum when MU is equal to zero. देखो एमयू देखो यहाँ पे ये जीरो हो गया, देखो जीरो हो गया, और ठीक इसका में देखो ये टीयू जो है वो सबसे हाइट में है, बिल्कुल सही। जब एमयू जीरो होगा तो टीयू सबसे हाइट पे होगा, यानी जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तो सीमांत उपयोगिता शून्य होती है। चलो ये भी सही है, सेकंड पॉइंट भी सही बोल रहा है। सी नंबर, जब सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक होती है तब कुल उपयोगिता घटने लगती है। TU declines when MU is negative. ठीक है, एमयू देखो पॉजिटिव के बाद नेगेटिव, यहां देखो ये नीचे नेगेटिव हो गया, जैसे ये नेगेटिव हो गया ये भी इधर जो है वो घटने लगा। हाँ बिल्कुल ये भी सही है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑल ऑफ दिस। हाँ भाई तीनों का तीनों पॉइंट जो है मेरा सही है। कैसे सही है तो इसको हम लोग ग्राफ के तरीके से जो है वो वेरीफाई करके देख लिए, तीनों ही चीज सही है। ठीक है, हाँ सर ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन पे बोला जा रहा है, देखिए बोला जा रहा है आ, सीमांत उपयोगिता कैसे निकाले, how to calculate marginal utility. तो मार्जिनल यूटिलिटी का ये फॉर्मूला होता है triangle T U divided by Q. T U मतलब टोटल उपयोगिता, टोटल यूटिलिटी, और नीचे क्यू मतलब होता है चेंज इन क्वांटिटी। जब कुल उपयोगिता अधिकतम होती है तब सीमांत उपयोगिता, when total utility become maximum MU. अभी तो पढ़े हम कि जब टीयू अधिक होगा तो एमयू क्या होगा, जीरो होगा। एमयू क्या होगा भाई, जीरो होगा, शून्य होगा। अभी तो हम लोग ग्राफ में पढ़े थे इसको, ठीक है। आगे, समसीमांत उपयोगिता नियम के विचार के मूल प्रतिपादक कौन थे? Who basically propounded the concept of law of equi marginal utility. तो देखो भाई ये जो है हम लोगों के गोसन का ये सेकेंड लॉ है कि नहीं है? है, अभी अभी ऊपर में बताए थे, तो सेकेंड लॉ के सेकेंड लॉ है गोसन का। ये कीमत या बजट रेखा का ढाल होता है, slope of budget lines lies, इसके बारे में नॉर्मल याद रख लेना। टेन का हम लोग का आंसर होगा option number A, option A इसका राइट आंसर है, ये फॉर्मूला है, ठीक है, याद रखना।
ग्यारह नंबर में उदासीनता वक्र होता है, indifference curve is, indifference curve जो होता है उसको याद रखना, ये मूल बिंदु की ओर, मूल बिंदु की उदासीनता वक्र जो है वो मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होता है। उन्नतोदर यानी कि कॉन्वेक्स होता है, ठीक है, उन्नतोदर। अब बोलोगे सर उन्नतोदर का मतलब क्या होता है, हम पहले भी बताए हैं, चलो एक बार और बता देते हैं। इस तरीके से जो है वो इंडिफरेंस कर्व बनता है, इस तरीके से जो है वो इंडिफरेंस कर्व बनता है। ये जीरो है, ये एक्स है और ये वाई है। इस तरीके से जो है वो इंडिफरेंस कर्व सब बनता है। इस तरीके से जितना भी इंडिफरेंस कर्व बनेगा इस तरीके से बनेगा। तो ये देखो, ये हम लोग का मूल बिंदु जीरो है ना, जीरो मूल बिंदु है, तो मूल बिंदु की ओर पीठ करके खड़ा है, क्या करके, पीठ दिखा के। तो ये जो पीठ दिखाना होता है वही होता है उन्नतोदर यानी कि कॉन्वेक्स, ठीक है, ऑप्शन ए राइट आंसर, ठीक है। आगे समझ में ये चीज। अब याद रखना कभी-कभी ये उदासीनता वक्र इंडिफरेंस कर्व को क्या बोला जाता है, ये जो उदासीनता वक्र होता है मेरा, कौन सा वक्र भाई, उदासीनता वक्र, इसका दूसरा नाम होता है हम लोगों का तटस्थता वक्र। कौन सा वक्र दूसरा नाम होता है भाई, तटस्थता वक्र। ENGLISH में इसको बोला जाता है indifference curve, IC, indifference curve. अब इसका क्या होता है ध्यान से समझना। इंडिफरेंस कर्व जो है दो अलग-अलग तरीके के वस्तुओं के बीच के संयोगों को बताता है। जैसे ही एक वस्तु को आप बढ़ाते हैं दूसरा वस्तु को आपको कम करना पड़ता है, क्योंकि उससे मिलने वाला यूटिलिटी बराबर है। अगर आप एक गुड्स को ज्यादा कंज्यूम करोगे तो दूसरा गुड्स को कम करना पड़ेगा। यही चीज बताता है आपका इंडिफरेंस कर्व, ठीक है। अब याद रखना इंडिफरेंस कर्व में ये जितना भी जो कर्व बनता है ये एक दूसरे को कभी नहीं काटता है, एक दूसरे को कभी भी नहीं काटेगा। और इंडिफरेंस कर्व जो है वो कभी भी ना तो एक्स को टच करता है ना तो वाई को, किसी भी अक्ष को टच नहीं करता। इसके बाद उदासीनता वक्र का सबसे टॉप क्लास में जो है, जैसे ये सबसे ऊंचा बिंदु जो है वो अधिकतम संतुष्टि को बताता है, और जैसे जैसे नीचे आते जाएगा उसका संतुष्टि जो है यानी सेटिस्फेक्शन जो है वो कम होता जाता है। और उदासीनता वक्र जो मूल बिंदु होता है यानी जो एक्सिस होता है जीरो एक्सिस, उसकी ओर जो है वो कॉन्वेक्स होता है, पीठ दिखा के होता है, ठीक है। आया समझ में? ठीक है सर जी, चलो इसके ऊपर कई सारे क्वेश्चंस बनते हैं। जो भी चीज नोट्स बता रहे हैं नोट डाउन जरूर करना। उपयोगिता का संबंध होता है यूटिलिटी रिलेटेड टू, तो एक यूटिलिटी का संबंध जो है वहां यहां से जो है वो सबसे होता है, ठीक है। और ऑप्शन डी पे हम अभी बताएं ना, अगर कुछ नहीं समझ में आए और ऑल ऑफ दिस दिखे तो मार देना, ठीक, क्या उतना सोचना। तेरह नंबर पे उपयोगिता की माप की जा सकती है, यूटिलिटी कैन मेजर्ड बाय, तो यूटिलिटी को जो है वो मनी से मेजर किया जा सकता है, मुद्रा से मापा जा सकता है उपयोगिता को। जो वस्तु का दाम ज्यादा है यानी यूटिलिटी ज्यादा है, जिसका दाम कम है यानी यूटिलिटी कम है उसका। आया समझ में? चौदह नंबर क्वेश्चन पे बोल रहा है समसीमांत उपयोगिता नियम को कहा जाता है, law of semi marginal utility of is called. तो ये जो है law of equi marginal utility, इसको दूसरा नाम से जाना जाता है लॉ ऑफ सब्स्टिट्यूशन, यानी प्रतिस्थापन का नियम इसका दूसरा नाम है।
जो गोसेन का सेकंड लॉ है ये है। इसके बाद बोला तटस्थता वक्र का झुकाव होता है, इंडिफरेंस कर्व स्लोप। तो इंडिफरेंस कर्व अभी जो हम आपको ड्राइंग बताए थे अभी अभी तुरंत, इंडिफरेंस कर्व जो है ऊपर से नीचे दाएं से बाएं की ओर आती है। एक मिनट गलत बोल रहे हैं, बाएं से दाएं की ओर, ऊपर से नीचे आ रहा है ना, देखो ये, देखो ये इस कर्व के बारे में बोल रहे हैं, इस कर्व, तो देखो ये ऊपर से नीचे आ रहा है, ये बाएं है यानी कि लेफ्ट है, ये राइट साइड है, तो लेफ्ट से राइट साइड की ओर आता है, ऊपर से नीचे लेफ्ट से राइट साइड की ओर आता है, बाएं से दाएं की ओर। तो ऑप्शन ए बी इसका राइट आंसर है, बाएं से दाएं की ओर। ठीक है, चलो सोलह नंबर, किसी वस्तु की मानवीय आवश्यकताओं की पूर्ति को क्षमता को कहते हैं। The ability of satisfying human wants in a goods is called its. किसी भी वस्तु के अंदर एक ऐसा शक्ति जो वस्तु, वस्तु, दो व्यक्तियों की उपभोक्ताओं को संतुष्ट करता है तो ये उसका उपयोगिता कहलाता है। क्या कहलाता है? उपयोगिता। ये डेफिनेशन है यूटिलिटी का। ठीक है, सत्रह नंबर, एक वस्तु की सभी इकाई से प्राप्त होने वाली उपयोगिता के योग को क्या कहते हैं? The additional of utilities obtained from all the units of a goods is called. जितने भी वस्तुओं का उपभोग करे उस उपभोग को मिलने वाली जो उपयोगिता है उन सबको अगर जोड़ेंगे, जोड़ेंगे तो टोटल निकलेगा, जोड़ेंगे तो क्या करेंगे, टोटल निकलेगा, तो टोटल यूटिलिटी, जोड़ेंगे तो टोटल निकलेगा, टोटल करेंगे तो टोटल यूटिलिटी, कुल उपयोगिता। आया समझ में? एकदम नॉर्मल है। जितना वस्तु का उपभोग करे उससे मिलने वाला कुल योग, योग मतलब टोटल, टोटल करेंगे तो टोटल यूटिलिटी मिलेगा। अठारह नंबर, उपयोगिता का क्रमवाचक सिद्धांत किसने दिया? Who propounded the ordinal utility theory. देखो ऑर्डिनल, ऑर्डिनल मतलब ओ, ऑर्डिनल मतलब ओ, और अभी याद करना सिखाए थे ना, ओ से ओहो, ओ से ओहो, ओ हो, हो से हिक्स, हो से हिक्स और एलन ने, हिक्स और एलन, अभी कॉन्सेप्ट सिखाए थे। उन्नीस नंबर पे बोल रहा है सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम के प्रतिपादक थे, the propounder of law of diminishing marginal utility. तो ये गोसेन, गोसेन का ये फर्स्ट लॉ है और सेकेंड लॉ को है, कौन है, सेमी इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी। चलो ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। उपयोगिता का संतुलन उस बिंदु पर होता है जब consumer equilibrium take a price point where, कोई उपभोक्ता, हम और आप कोई भी हो, सबसे ज्यादा हम लोग संतुष्टि के बिंदु पे तब आएंगे जब हम लोग किसी वस्तु के लिए जितना सीमांत मूल्य चुकाए हैं, यानी जितना प्राइस चुकाए हैं उतने के बराबर हम लोगों को यूटिलिटी मिल जाए, यानी कि जो एमयू होगा वो प्राइस के बराबर होना चाहिए। ठीक है, प्राइस के बराबर होना चाहिए, हम जो पैसा एक्स्ट्रा लगाए हैं उतना हमको मिल जाए। इक्कीस नंबर पे किसी वस्तु की मानवीय आवश्यकता को संतुष्टि कराने की क्षमता, तो अभी बताएं क्षमता उपयोगिता कहलाता है, अभी अभी तो पढ़े थे ऊपर। आगे उपयोगिता की सर्वाधिक संतुष्टि के लिए for the maximum satisfying consumer, अरे बाबा इसका आंसर कहाँ गया, ओहो, गलती से ये क्वेश्चन छूट गया। अच्छा, इसका आंसर हम पिन कर देंगे, इसका ऑप्शन ही छूट गया। तेईस नंबर पे बोल रहा है जब सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक होता है तब कुल उपयोगिता, when marginal utility negative then total utility. अभी भाई हम लोग ग्राफ में पीछे एक ग्राफ में आपको समझाए थे ना, लो ग्राफ भूल गए दिमाग से, तो ये देखो इस ग्राफ को दोबारा देखो, इस तरीके से ग्राफ बनता है ना, एक्स ये वाई है, इस तरीके से ग्राफ बनता है ना, इस तरीके का। ये होता है टोटल यूटिलिटी, ये होता है मार्जिनल यूटिलिटी एमयू। अच्छा, अब क्या बोल रहा है ऑप्शन पे, जब सीमांत उपयोगिता ऋणात्मक होती है तब कुल उपयोगिता, व्हेन मार्जिनल यूटिलिटी नेगेटिव। देखो मार्जिनल यूटिलिटी नेगेटिव हो गया, एमयू क्या हो गया भाई, नेगेटिव हो गया, नेगेटिव में चला गया एमयू, तो टोटल यूटिलिटी भी कम हो रहा है। क्या हो रहा है भाई, देखो कम हो रहा है, कम हो रहा है, घटने लगती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर होगा हम लोगों का ऑप्शन नंबर, घटने लगता है तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। 23 का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। आया समझ में? ठीक है सर जी, आगे बढ़ते हैं। अच्छा नीचे एक और है ना, ठीक है। सीमांत समसीमांत उपयोगिता नियम के अनुसार उपभोक्ता को संतुलन की शर्त है। According to the law of equi marginal utility the condition of consumers equilibrium is. तो भाई ये दोनों ए और बी तो दोनों फॉर्मूला सेम लिखा है। देखो यहां लिखा गया है एम यू, यहां पी ए, यहां M U B P A B. देखो क्रॉस मल्टीप्लाई किया, एम यू बी को नीचे लेके आया, पी को ऊपर लेके चला गया, तो ए और बी दोनों एक ही फॉर्मूला को तो लिखा है वो, ए और बी दोनों सही है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर है, ए और बी बोथ। 25 नंबर क्वेश्चन, मार्शल के अनुसार किसी वस्तु की उपयोगिता को according to Marshall utility of a commodity is, यानी एक गुड्स का जो यूटिलिटी है उसको किसमें मापा जा सकता है, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी ए से भी मापा जा सकता है और सी से भी, यानी मुद्रा में भी मापा जा सकता है और संख्यात्मक में भी, यानी मनी से भी मेजर किया जा सकता है और कार्डिनल नंबर से भी। 26 नंबर में बजट सेट के लिए क्या आवश्यक है, ऑप्शन डी इनमें से सभी, ये सब चीज बजट के लिए होना जरूरी है। 27 नंबर ह्रासमान विस्थापन दर में in diminishing rate of substitute, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों, ठीक है। 27 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी ए और बी दोनों। इसका मतलब सिंपल है, ए में बोल रहा है वस्तु एक की मात्रा बढ़ेगा तो वस्तु दो की मात्रा में कमी आएगा। प्रतिस्थापन यानी एक वस्तु को अगर बढ़ा रहे हैं तो दूसरे वस्तु को कम करो, एक गुड्स को अगर बढ़ा रहे हैं तो दूसरे गुड्स को बढ़ाओ। तो सिंपल बात है, आपके पास अगर जो दो गुड्स है तो एक गुड्स बढ़ेगा तो दूसरा घटेगा, दूसरा बढ़ेगा तो पहला घटेगा। समझ में आ रहा है? ऑप्शन ए और बी दोनों सही है, इसलिए ऑप्शन ए और बी दोनों लागू होगा। आगे बोला गया है अर्थशास्त्री में उपयोगिता का, अर्थशास्त्र में उपयोगिता का आशय है, यूटिलिटी इन इकोनॉमी मींस। तो सिंपल बात है भाई, यूटिलिटी का मतलब होता है आपका जो आवश्यकता है उस आवश्यकता को पूरा करने का क्षमता। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा।
उनतीस नंबर, तटस्थता वक्र का झुकाव होता है, the slope in indifference curve shows. Indifference curve मतलब हम अब अभी बताएं, तटस्थता वक्र को उदासीनता वक्र, और उदासीनता वक्र आपका क्या दिखाता है, तो घटता हुआ, ऊपर से नीचे घटता हुआ आता है, तो उदासीनता वक्र जो है वो घटता है, यानी कि डिमिनिशिंग चीजों को जो है वो दिखाता है। ठीक है, आया समझ में? बस हो गया, इस चैप्टर से हम लोगों को उतना ही क्वेश्चन पढ़ना था। आई होप सारा क्वेश्चन समझ में आ गया। इसी तरीके से ही जो है हम आप लोगों को वन बाय वन जो है हर सब्जेक्ट का चैप्टर बाय चैप्टर mcqs भी अलग से बताएंगे और अलग से जो है वो थ्योरी भी हम आप लोगों को बताएंगे। ठीक है, एक एक क्वेश्चन समझ में आ गया है तो ओके, समझ में नहीं आया है तो कमेंट करके जो है आप हमको जरूर बता देना। ठीक है, चलो बाय, टेक केयर।